हेलो एवरीवन, आज बनाएंगे poha. पोहा आपने बहुत तरीके से खाया होगा, लेकिन एक बार इस तरीके को भी अपना के देखिएगा, खाने में बहुत ही मज़ा आएगा और बाकी रेसिपी भी आप भूल जाएंगे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी में हम जितना हमको पोहा चाहिए उतना ले लेंगे और उसको अच्छे से पानी डालकर दो तीन बार हम पानी डालकर अच्छे से धो लेते हैं ताकि इसके ऊपर जो भी डस्ट है वो अच्छे से निकल जाए। और धोने के बाद इसको हम छन्नी से छान लेते हैं ताकि अगर ज़्यादा गीला हो जाएगा तो एकदम उसकी खिचड़ी बन जाती है। अब गैस ऑन करके कढ़ाई में जब तेल गरम हो जाए तब इसमें एक चम्मच चने की दाल, थोड़ा सा सरसों, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग डालकर फ्राई करेंगे। जब चना दाल हल्का सा फ्राई हो जाए तब इसमें थोड़ा सा प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्ची, कड़ी पत्ता और आलू, इन सबको एक ही साथ डाल देना है ताकि प्याज फ्राई होते तक के हमारा आलू भी अच्छे से फ्राई हो जाए। दो मिनट के बाद देखिए एक आलू ऐसे दबा के देखिएगा, अगर पक जाए तब इसमें स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालकर इनको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं ताकि नमक और मिर्ची की कोटिंग आलू के ऊपर अच्छे से आ जाए, ताकि हम खाएं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छे से आता है। लास्ट में इसमें फ्रोज़न मटर डालेंगे। अगर नॉर्मल मटर यूज़ कर रहे हैं तो आलू के साथ ही डालिएगा, इस क्योंकि फ्रोज़न मटर सॉफ्ट होती है तो इतना फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। इसको अच्छे से मिलाने के बाद हम जो पोहा धो के रखे हुए थे उनको डालकर हल्का सा इसमें नमक डाल लेते हैं। नमक का ध्यान रखिएगा क्योंकि शुरू में ही हमने नमक डाल चुके हैं। और इनको आपस में अच्छे से मिला लेते हैं और लास्ट में थोड़ी सी धनिया पत्ती और एक नींबू को हम रस निकाल के उसको डाल देते हैं। अगर नींबू नहीं चाहिए तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब नींबू का रस डालने के बाद इनको अच्छे से एक मिनट के लिए मिला लेंगे और फिर गैस बंद करके इसको हम गर्मा-गर्म जो है एक प्लेट में सर्व कर सकते हैं। इसको गरम-गरम खाने में ही इसका ज़्यादा मज़ा आता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.